आइए दोस्तों, आज मैं आपको डिज़ाइनर गला बनाना बताऊंगा। ये देखिए, ये इसकी चौड़ाई मैंने ली है छः इंच और लंबाई भी छः इंच ली है ये बुकरम की। तो ये बोट नेक में होगा। देखिए इस तरीके से ये साढ़े तीन इंच मतलब सात इंच टोटल इसका ब्रॉड होगा। ये देखिए चार इंच मैंने इस तरीके से ये लंबाई में लिया है और इसको इस तरीके से देखिए ये गुलाई कर लेंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए, और इतना इसमें एक गैप छोड़ देंगे ये ये वाला। ये देखिए ये अब ये तीन इंच आ गया और इधर नीचे साढ़े तीन इंच। अब ये देखिए इस तरीके से एक ये निशान लगाएंगे, ये डेढ़ इंच का, ये डेढ़ इंच का इधर निशान लगाएंगे। तो इसी तरीके से ये सारा निशान इस तरीके से लगा लेंगे डेढ़ इंच का। ये देखिए इस तरीके से इसको ये कटिंग कर लेंगे यहाँ पे। ये देखिए ऐसे। अब ये इसमें जितना मार्जिन रखना है हमने, जो अंदर फोल्ड करेंगे गला, ये इतना है। ये इसकी चौड़ाई करीब हमने लिए आधा इंच के करीब, इस तरीके से देखिए। और ये देखिए इसके बीच में से ये वाला पीस है, इसको भी निकाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए अब ये जो मैं ये जो काट रहा हूँ, ये जो काट रहा हूँ, तो इस पर हमें ये पट्टी लगानी है गले पे, हमारे ये काम आएगी ये वाली पट्टी। देखिए इस तरीके से ये इसके अंदर बीच में गैपिंग जाएगी और इसके बीच में हम डिजाइनिंग बनाएंगे। तो ये देखिए ये जो कपड़ा है इस पर इस तरीके से ये रख के इसको देखिए ऐसे करके कच्चा कर लेंगे। कपड़ा जहाँ पे भी साइड बैठ जाए। ये देखिए अगर ये इसके बीच में निकालना है तो बीच में निकालना है, क्योंकि ये देखिए हमने पेस्टिंग थी, इसको पेस्टिंग भी कर लिया था और मैंने इसको फोल्ड भी कर लिया। ये देखिए इसमें से जो मार्जिन है थोड़ा सा एक्स्ट्रा है उसको काट देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और ये बीच सेंटर से देखिए इस तरीके से कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद में ये देखिए ये फ्रंट पे भी इस तरीके से ये कमीज के उस पर भी कट लगाएंगे बीच सेंटर का। और ऐसे करके देखिए ये कच्चा मतलब बीच सेंटर से ये ऐसे करके एक सिलाई लगा लेंगे। इससे सिलाई इसलिए लगा लेते हैं ताकि गला इधर उधर ना हो, बराबर बैठ जाए। अभी देखिए इसको आधा मैं इस तरीके से ये सिलाई लगा दूंगा। ये देखिए इस तरीके से। और ये देखिए अब ये दूसरी साइड से इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए ये दोनों तरफ से सिलाई लगा ली। अब इसको हम जितना एक पैर के मार्जिन से इसको कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। और ये बीच बीच में इस तरीके से देखिए कट लगा लेंगे।
अब ये देखिए एक सिलाई हम इसके ऊपर लगा लेंगे ताकि हमारा ये जो मार्जिन है ये बैठ जाए। अभी देखिए इसको मैंने अच्छी तरीके से ये सिलाई लगा के और इसको प्रेस भी लगा लिया। अब ये देखिए ये जो गला है इसमें भी देखिए मैंने कपड़ा लगा के एक सिलाई इस तरीके से लगा ली जैसे हम गला पलटते हैं। अब ये देखिए ये गला हमारा इस तरीके से ये पलट जाएगा। ये देखिए ऐसे करके देखिए ये मैंने ये कपड़ा लिया है और एक जिसमें से मुझे लुप्पी बनानी है, तो इस तरीके से पहले इसको जोड़ लूँगा। ये देखिए ऐसे करके। अब ये जोड़ने के बाद में अब ये देखिए जैसे लुप्पी पलटते हैं इसको उसी तरीके से ऐसे पलट लेंगे, ऐसे करके सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। नॉर्मल जैसे लुप्पी पलटते हैं उसी तरीके से देखिए ये सुई लेंगे इस तरीके से और इसमें इस तरीके से देखिए ऐसे ऐसे करके इसको ये देखिए ऐसे करके। बाकी मैंने सारी लुप्पी पलट रखी है। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से ये लुप्पी पलटते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसका जो कोना होता है इसी को निकालना होता है, क्योंकि इसमें अगर थोड़ा सा खिंच जाया जाता है तो धागा टूट जाता है, फिर लुप्पी नहीं निकलेगी, वहीं पर रुक जाएगी। अब ये देखिए ये इस तरीके से, अब इसको जितना मर्जी खींचना है खींच दो, ये नहीं टूटेगी। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए इसको इस तरीके से ये इंची टेप से लेकर इसको देखिए काटेंगे तो ये तीन इंच की हम एक लुप्पी काटिंग करेंगे इस तरीके से। देखिए और मैंने बहुत सारी कटिंग कर रखी है पहले ही। ये देखिए इस तरीके से ये तीन इंच हमारी ये लुप्पी कट जाएगी। तो ये सारी हमने लुप्पी देखिए काट रखी थी। अब ये देखिए ये डबल करके लुप्पी को इस तरीके से ऐसे करके सिलाई लगा लेंगे। ये दो दो लुप्पी लेंगे और इसकी देखिए गुलाई में इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे ऐसे करके। हमने ये एक बराबर काट ली है, अगर आप चाहें तो एक तीन इंच की और एक ढाई से पौने तीन इंच की काट लेंगे, क्योंकि देखिए इसमें से थोड़ी सी जो अंदर वाली लुप्पी है ना वो निकल जाएगी।
ये देखिए इस तरीके से ये तो ये सारी बना लेंगे। बनाने के बाद में देखिए ये पेपर है, इस पर मैंने इस तरीके से देखिए निशान लगा लिया। निशान लगाया मैंने उससे, जो इसके बीच का पीस है उससे मैंने इसको निशान लगा लिया था जिसके बीच में से निकला था। अब देखिए बीच सेंटर से हम इसको लगाएंगे और लुप्पी को जब लगाते समय एक अंदाज़ा ले लेंगे कि दो लुप्पी हमें बीच में लगानी है और इसके बीच में एक छोटा मोती लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। और ये अंदर वाली साइड से मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि बाहर वाली साइड जो होती है ना वो थोड़ा सा जगह ज़्यादा होती है गैपिंग, तो इसलिए अगर अंदर की साइड लग जाएगी तो उसके हिसाब से ये सारी मिला के लगा दी जाएंगी। ये देखिए इस तरीके से लगाना भी आराम से पड़ती है क्योंकि पेपर है, अगर हल्का सा खींचेगा तो ये पेपर फट जाएगा, फिर दोबारा से करना पड़ेगा ये गले को डिज़ाइन को। ये देखिए ये इस तरीके से ये एक साइड से ये लग गई। ये देखिए अब इसी तरीके से ये दूसरी साइड भी मैं लगा लूँगा। ये देखिए ये दूसरी साइड भी लगा लिए। अब इसको देखिए बीच सेंटर से ही हमें यहाँ से लेना है इसको नीचे वाली, क्योंकि उस साइड से नहीं लेंगे, क्योंकि बीच सेंटर से लेंगे तो हमारी लुपियाँ एकदम सही बैठेंगी। ये देखिए इस तरीके से हल्का सा उसमें गैप रखेंगे जो मोती लगाना है हमें, मोती ज़्यादा बड़ा नहीं लगाना है, छोटा ही लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। और एक लुप्पी से दूसरी लुप्पी की नोक बिल्कुल मिला के रखेंगे ताकि मोती लगाएंगे तो बिल्कुल एकदम सही आ जाए। ये देखिए इसे अब ये नीचे की साइड में थोड़ा सा गैप ज़्यादा बन जाएगा, ऊपर वाली बराबर बराबर आ गई थी।
ये देखिए इस तरीके से ये अब ये सारी एक साइड से ये पूरी हो गई। ये देखिए इस तरीके से। अब इसी तरीके से ये दूसरी तरफ भी लगा लूँगा। ये देखिए ये दोनों तरफ मैंने लगा लिए। अब ये लगाने के बाद में ये देखिए ये अंदर की साइड से देखिए इसको एक पैर के मार्जिन से इसको हम कटिंग कर देंगे, जो लुप्पी है एक्स्ट्रा वाली। ये देखिए ऐसे करके, क्योंकि ये देखिए काटना ज़रूरी है क्योंकि इसमें पेपर है, अगर आप इसको नहीं काटेंगे तो हमें जो पट्टी लगानी है वो वो नहीं लग पाएगी, जो गले की हमने पट्टी काटी है। ये देखिए इसको हमने प्रेस से इस तरीके से बिठा लिया था ऐसे करके। अब ये इसका बीच सेंटर देख लेंगे, ये देखिए ऐसे, और इसमें भी देखिए इस तरीके से बीच सेंटर से ये निशान लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि इस तरीके से निशान लगाने का मतलब ये है कि अगर गला थोड़ा छोटा भी होगा तो वो दोनों तरफ निकल जाएगा बराबर। अगर निशान नहीं लगाया एक तरफ से लगा दिया तो एक तरफ छोटा चला जाएगा और एक तरफ बड़ा हो जाएगा, तो गला आपका साइड बैठेगा नहीं। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये तो बराबर आ गया बिल्कुल। तो इस तरीके से ही लगा लें। इस तरीके से लगाएंगे तो एकदम गला आपका बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। अब ये देखिए ये फिर बीच सेंटर से ही देखिए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे इधर को इस साइड से, और ये आपकी जो लुप्पी है ना यहाँ पे गुम भी हो जाएगी, तो जो गले में यहाँ पे जो चुभने का वो है वो भी नहीं होगा इस तरीके से अगर सिलाई लगाएंगे आप। ये देखिए ऐसे, अब इसको धागे को काट लेंगे ऐसे करके फिनिशिंग के साथ। अभी देखिए इसको इस तरीके से ऊपर पलटेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। देखिए अब ये गुम हो गया अंदर की साइड में, ये देखिए इस तरीके से। और इधर भी देखिए किनारे की सिलाई लगा देंगे एक, ताकि गला हमारा अच्छी तरीके से फिनिशिंग के साथ बैठ जाए। ये देखिए अब जो हमने गला पलट रखा था देखिए उसको हम उठाएंगे ऐसे करके ये, और ये बीच सेंटर से ही इसमें भी देखिए इस तरीके से ये देखिए ये जो निशान नज़र आ रहा है मुझे ऐसे करके एक बार नाप लेंगे इसको ऐसे करके, फिर भी एक बार निशान लगा लें। ये देखिए ऐसे करके, और बीच सेंटर से इसका ये सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए यहाँ से, तो अगर निकलना भी होगा तो दोनों तरफ निकल जाएगा।
ये देखिए इस तरीके से। तो ये बनने के बाद में बहुत अच्छा लगेगा ये डिज़ाइन। अभी इसमें मोती भी लगाने हैं। ये देखिए अब इसी तरीके से इधर भी सिलाई लगा लूँगा। ये देखिए ये पूरी सिलाई मैंने लगा ली है इस तरीके से, और ये मार्जिन भी देखिए काट दिया है। अब ये लेस है, देखिए लेस इसके यहाँ पे लगाएंगे जोड़ पे। अगर आपको लगानी है तो लगा लें, अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं तो नहीं लगाएंगे तो भी अच्छा लगेगा ये। मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि मोती मुझे जो है इसमें क्रीम कलर के लगाने हैं, क्योंकि प्लेन सूट है तो इसलिए थोड़ी सी लेस लग जाएगी तो और ज़्यादा खूबसूरती आ जाएगी। ये देखिए इस तरह, ये देखिए इस तरीके से ये। अब इधर भी सिलाई लगा लेंगे लेस में, क्योंकि दोनों तरफ सिलाई लग जाएगी तो लेस एकदम चिपक के बैठ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से। अब ये हमारा गला एकदम बिल्कुल कंप्लीट हो गया, सिर्फ इसमें मोती लगाने हैं। देखिए जो एक्स्ट्रा निकल रहा है इसको इस तरीके से ये छांट देंगे। ये देखिए अब ये सुई धागा मैंने पहले ही धागा डाल रखा था, देखिए इस तरीके से। और इसको देखिए इस तरीके से लेंगे लुप्पी में एक इधर से, और फिर एक टाका और लगाएंगे इस तरीके से। अब ये मोती है, इसको देखिए ऐसे बीच में डालेंगे और इस वाले लुप्पी में लगाएंगे ऐसे करके टाका। ये देखिए ऐसे जब ये सारे मोती लग जाएंगे ना तो इसकी बहुत अच्छी गेटअप आएगी, क्योंकि अभी इसके नीचे जो है ये पेपर लगा हुआ है तो इसलिए ये पूरा प्रॉपर नहीं नज़र आ रहा है। जब ये मोती लगेंगे तो बहुत अच्छी लुक आएगी इसकी। देखिए इस तरीके से मोती हमने इसलिए छोटे लगाए हैं क्योंकि गले पे है तो थोड़े मोटे हो जाएंगे ना तो अच्छे नहीं लगेंगे, छोटे मोती ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये देखिए इस तरीके से। अभी मैं आपको दो तीन मोती लगा के दिखा देता हूँ, फिर मैं ये सारे मोती लगा लूँगा और फिर आपको दिखाऊँगा। ये देखिए इस तरीके से।
क्योंकि यहाँ पे टाँके जो है ना, दो तीन टाँके लगा लें ताकि देखिए मैंने इसमें चार तय में धागा डाला है तो दो लगा लूँगा तो थोड़ा मजबूत रहेगा, क्योंकि ये गले का है मसला। फिर वही है कि अगर आप इसको एक ही धागे से लगाएंगे तो हो सकता है कि एक आध मोती टूट जाए, तो जब मोती टूट जाएगा ना तो डिज़ाइन एकदम ख़राब हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ये काट देंगे इसको। ये देखिए अब इसी तरीके से मैं सारे मोती लगा लूँगा। ये देखिए ये मैंने सारे मोती लगा लिए हैं। अब देखिए इसके पेपर भी मैंने निकाल दिया है। तो इस गले की देखिए लुक कितनी अच्छी लग रही है। तो इस तरीके से आप अपना गला बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.